हाय फ्रेंड्स, आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं अनिल मोहन जी का उपन्यास रफ्तार का part two. Please like, share, subscribe my channel. Sohanlal ने फौरन नीचे देखा, वहाँ अंधेरा था। सड़क पर मौजूद स्ट्रीट लाइट की रोशनी मध्यम सी वहाँ तक आ रही थी। उसे मैनहोल का कवर नजर आया, जो कि जमीन का ही हिस्सा लग रहा था। वो ढक्कन ढाई फीट लंबा और दो फीट चौड़ा था। ये है, सोहनलाल ने Devraj Chauhan को देखा। हाँ, ये तो पूरा का पूरा खतरे वाला सौदा हुआ, सोहनलाल कह उठा। यहाँ से चलो। दोनों वहाँ से हटकर दूर हो गए। क्या कहना चाहते हो? Devraj Chauhan ने पूछा। पुलिस स्टेशन के बाहर से ऐसी हरकत करना ठीक नहीं, सोहनलाल ने होठ सिकोड़ते हुए कहा। हमारी हरकत पर किसी की निगाह पड़ जाना मामूली बात है और ये खतरा तो उठाना ही पड़ेगा। Devraj Chauhan के स्वर में दृढ़ता थी। ठीक है, लेकिन ऐसे में मैनहोल का ढक्कन उठाकर भीतर कैसे? कार लाकर यहाँ खड़ी करनी पड़ेगी। पूछने पर कहना पड़ेगा कि कार खराब हो गई है और कार की ओट लेकर मैनहोल का ढक्कन हटाकर भीतर प्रवेश किया जाएगा। Devraj Chauhan ने कहा, ये खतरे वाला काम होगा। हमारे भीतर प्रवेश करने के बाद कोई पुलिस वाला कार खड़ी देखकर इस तरफ आ सकता है। मैनहोल का ढक्कन अपनी जगह से हटा पाकर। मैनहोल से नीचे उतरने के बाद हम नीचे से ढक्कन खींचकर वापस रख देंगे, Devraj Chauhan बोला। तब भी शक हो सकता है, क्योंकि मैनहोल का ढक्कन इस वक्त जमीन में घसा सा लग रहा है। जब हम उसे सरका कर ऊपर रखेंगे तो वो उठा उठा सा नजर आएगा। और तुम ठीक कहते हो, लेकिन हमें ये खतरा उठाना ही पड़ेगा। और कल क्या करेंगे? कोई ऐसा पुख्ता इंतजाम हो जाएगा कि किसी को शक न हो कि यहाँ कुछ हो रहा है, Devraj Chauhan ने अपने शब्दों पर जोर देकर कहा। केटली एंड केटली तक इसी रास्ते से पहुँचेंगे। सोहनलाल ने सोच भरी निगाहों से दूर मैनहोल की तरफ देखा। मैनहोल के नीचे नाला किस तरफ जाता है? सोहनलाल ने पूछा। इधर सड़क के नीचे से होकर उन मकानों के पार उसी मार्केट में जाता है जहां केटली एंड केटली का शोरूम है।
आओ, पहले मैनहोल से शोरूम तक की दूरी का अंदाज़ा लगा लें, उसके बाद भीतर प्रवेश करेंगे। Devraj Chauhan ने अंधेरे में आसपास देखते हुए कहा, अंदाज़ा कैसे लगवाओगे? कारपोरेशन के नक्शे के मुताबिक मैंने अंदाज़ा लगाया है कि केटली एंड केटली वाले शोरूम तक साढ़े सोलह सौ फीट का फासला है। सबसे पहले तो हमें ये चेक करना है कि मैनहोल से शोरूम का फासला साढ़े सोलह सौ फीट का ही हो, बाकी काम उसके बाद करेंगे। Devraj Chauhan ने सोच भरे स्वर में कहा, लेकिन ये लंबाई नापने में हमें धोखा भी तो हो सकता है। वो कैसे? नाले की पाइप तो ज़मीन के भीतर से सीधी जा रही है, जबकि ज़मीन के ऊपर सामने मकान बने नज़र आ रहे हैं। मकानों के भीतर घुसकर तो नपाई होने से रही। ऐसे में अगर पाँच मिनट का भी धोखा खा गए तो सारी योजना फेल हो जाएगी। Devraj Chauhan गंभीर स्वर में बोला, ओ, ये तो अड़चन वाली बात हो गई। हाँ, दिक्कत तो हो सकती है। Devraj Chauhan ने सिर हिलाया। हमें ये जानना होगा कि कौन सा मकान कितने गज में बना है। पाइप जिन मकानों के नीचे से गुजर रही है, उन मकानों ने कितनी जगह घेर रखी है। इसी तरफ़ हिसाब लगाकर सारा काम करना होगा। ऐसे में तो हमसे कहीं भी चूक हो सकती है। Devraj Chauhan मुस्कुराया। हाँ, चूक भी हो सकती है और नहीं भी। उसके बाद Devraj Chauhan और सोहनलाल सारी रात अपने काम में व्यस्त रहे। इस बात की सावधानी बरतते रहे कि कोई उन पर शक करके उन्हें टोके नहीं। बहरहाल दिन का उजाला होने से पंद्रह मिनट पहले ही दोनों मैनहोल का ढक्कन हटाकर बाहर निकले। ढक्कन को वापस होल पर फिट कर दिया और पास ही खड़ी कार में बैठकर वहाँ से चल पड़े। सूखे नाले में प्रवेश करने की वजह से उनके हाथ पांव और कपड़े मिट्टी से सने पड़े थे। रात भर की भागदौड़ की थकान चेहरों पर थी। जो सामान वो साथ लेकर नाले में गए थे, उसे भीतर ही छोड़ आए थे, क्योंकि आज रात उन्हें फिर भीतर प्रवेश करना था। Devraj Chauhan ने कार को सोहनलाल के एक कमरे के फ्लैट के बाहर ले जाकर रोका और फिर दरवाजे पर लटक रहा ताला खोलकर भीतर प्रवेश कर गए। सोहनलाल ने चाय बनाई, एक अपने और एक Devraj Chauhan के लिए। Devraj Chauhan ने चाय का घूंट भरा। सोहनलाल, किसी टेंपो जैसे वाहन का इंतजाम करना होगा, Devraj Chauhan ने कहा। आज तो हमने कार का इस्तेमाल किया पुलिस वालों की नज़रों से बचने के लिए, और हमारी कार खड़ी कई पुलिस वालों ने देखी होगी। कल रात भी वो वहाँ पर कार खड़ी देखेंगे तो कोई भी पुलिस वाला वहाँ देखने के लिए पहुँच सकता है कि कार वहाँ क्यों खड़ी है। और ऐसे में पुलिस वालों को शक भी हो सकता है कि कोई गड़बड़ है। सोहनलाल ने सिर हिलाया, ठीक कहते हो, कल कार के बदले वहाँ टेंपो हो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। रात को भीतर कैसे प्रवेश करना है ये मैं शाम को भटनागर के यहाँ बताऊंगा। तो ठीक है। सोहनलाल ने Devraj Chauhan को देखा। टेंपो का इंतजाम करने के लिए टेंपो चोरी करना पड़ेगा। इस काम में चोरी का टेंपो इस्तेमाल करना ठीक होगा? अगर टेंपो किराए पर लेते हैं तो साथ में ड्राइवर अवश्य होगा। कोई पहचान वाला नहीं है? नहीं तो Devraj Chauhan उठते हुए बोला, टेंपो रात को आठ नौ बजे को ही उठाना और वहां ले जाकर खड़े कर देना। टेंपो वाले को रिपोर्ट लिखाते लिखाते ही आधी रात हो जाएगी और हमें टेंपो की जरूरत सिर्फ दिन निकलने तक होगी। हूँ। सोहनलाल ने चाय का घूंट भरा। Devraj Chauhan ने चाय समाप्त की और बाहर निकल गया। उस्ताद जी उठो, सात बज गए। रामपुर दी सुबह दा मजा ही कुछ और है। माल तो रात को ही उतार दिया, अब वापस चलकर लाले से भाड़ा वसूलते हैं, फिर उस भाड़े की तनख्वाह बनाकर मुझे दे देना। बुझे सिंह ने चारपाई पर सोए अमृतलाल को हिलाते हुए कहा। अमृतलाल ने आंखें खोली और करवट लेकर चारपाई पर उठ बैठा। वह सड़क किनारे खुली जगह पर स्थित ढाबों के पास लगे पेड़ों के नीचे चारपाई पर रात को सोया था। ढाबे वाली से खास पहचान बना रखी थी। जब भी वे टेंपो से माल लेकर रामपुर आते, रात यहीं बिताते थे। क्या वक्त हुआ है? अमृतलाल ने आंखें मलते हुए कहा। सात बजे हैं। मैंने तो नहा धो भी लिया, नाश्ते की जरूरत पड़ी तो आपको उठा दिया। बुझे सिंह मुस्कुराया, नाश्ता कर लेता। कैसे कर लेता उस्ताद जी, आप तो जानते ही हैं कि मैं कुछ ज़्यादा खाता हूँ, फिर बाद में आप कहते हैं कि पचास रुपए का खा गया। दोनों मिल बैठकर खाएंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि मैंने कितने का खाया। अमृतलाल ने बुझे सिंह को घूरा, तू कभी अच्छी बात नहीं करेगा। मैंने क्या गलत बोल दिया उस्ताद जी? उठो, नहा धो लो, फिर मिल बैठकर नाश्ता कर दिया। अमृतलाल ने नहा धोकर वही कपड़े पहन लिए, फिर बुझे सिंह के साथ नाश्ता करने लगा। ढाबे वाले से कहकर स्पेशल आलू के पराठे बनवाए थे। खाने के दौरान बुझे सिंह कह उठा, उस्ताद जी खा पी दे चल दे हो, बारह बजे तक पहुंच जाएंगे।
दोपहर बाद वापस चलेंगे। दोपहर बाद वो क्यों? रामपुर में मेरी दूर की बुआ रहती है। पिछली बार दो महीने पहले जब गांव के मकान पर गया तो उसका पत्र आया पड़ा था। पत्र में उसको लड़की दिखाने की बात कही थी। खाते खाते अमृतलाल बोला, लड़की दिखाने की बात वो क्यों? शादी के लिए, इसलिए बुआ के पास जाना है। दो तीन घंटे वहां लगेंगे। बुझे हड़बड़ाकर जल्दी से कह उठा, उस्ताद जी, मैं क्या बुरा आदमी हूँ? नहीं। क्यों? तो फिर तुसी मेरी बहन के साथ ब्याह क्यों नहीं कर लेते? वो आपको बहुत सुखी रखेगी। तेरी बहन के साथ ब्याह नहीं करूँगा। वो आलू के पराठे भी बहुत अच्छे बनाती है। मैं तेरे जैसी मुसीबत को सारी उम्र के लिए अपने गले नहीं बांधना चाहता। तेरी बहन से शादी करके। उस्ताद जी, मैंने तो पहले ही कहा था कि जब आप मेरी बहन से ब्याह कर लें, मैं कहीं और नौकरी कर लूँगा। कहोगे तो शहर छोड़कर चला जाऊँगा। साला होने के नाते कभी कभी आ जाया करूँगा। बाहर ही मेरी चारपाई बिछा देना, घर की देखभाल भी हो जाएगी और मेरी दो चार राता कट जावेगी। अमृतलाल खामोशी से पराठा खाता रहा। तैयारी करा उस्ताद जी? किस बात की? ब्याह की। बुझे, अमृतलाल ने तीखे स्वर में कहा, तेरे को मेरे पास नौकरी करनी है कि नहीं? न करके मैंने भूखा मरना है क्या? नौकरी मिलती ही कहाँ है? तो मेरे से शादी ब्याह की बात मत किया कर। मैं टेम्पो दा मालिक ड्राइवर और तू मेरे नीचे नौकरी करने वाला, मेरे टेम्पो दा क्लीनर। मैं तेरी बहन से कैसे शादी कर सकता हूँ? आखिर मेरी भी तो इज्जत है। लोग क्या कहेंगे, मैंने क्लीनर की बहन से ब्याह किया। ये बात भी ठीक है। बुझे सी मायूसी से कह उठा, एक बात बताना उस्ताद जी, क्या मैं टेम्पो खरीद लूँगा ते फिर आप मेरी बहन से शादी कर लोगे? तू टेम्पो कैसे खरीद सकता है? तेरे पास पैसा। मैं कहाँ खरीद रहा हूँ, पूछ रहा हूँ। पूछने में क्या हर्ज है उस्ताद जी? बुझे सिंह कह उठा, हाँ फिर कर लूँगा। वो तो ठीक है, फिर भी एक बार मेरी बहन को देख लेते तो ठीक रहता। शायद। फालतू बात नहीं, अमृतलाल ने सख्त स्वर में कहा। नाश्ता खत्म कर और मार्केट जाकर पता लगा कि किसी ने माल मुंबई भेजना है। वापसी पर टेम्पो भर के जाएगा तो दो पैसे और बन जाएंगे। तब तक मैं अपनी बुआ से मिलकर आता हूँ। जैसी आपकी मर्जी। बुआ के घर न ही जाते तो ठीक रहता। बुझे सिंह ने गहरी सांस ली। क्यों, रिश्ता पक्का हो गया तो मेरी बहन का क्या होगा? बुझे सिंह का चेहरा लटक गया।
दुनिया में और लड़के मर गए हैं क्या? वो तो ज़िंदा है, पर मेरी नज़र तो आप पर है उस्ताद जी। आपके पास टेंपो है, गाँव में बड़ा सा मकान है, कमाई भी बढ़िया कर लेते हो, मेरी रोटी पानी दा भी ख्याल रखते हो। इससे बढ़िया वर मेरी बहन के लिए और कौन सा होगा? बुझे सिंह ने मक्खन भरे स्वर में कहा, मैंने तेरी बहन से शादी नहीं करनी, समझ गया? वो तो मैं पहले ही समझ गया था, पर मैं सिर्फ़ बात कर रहा हूँ, शादी के लिए तो अब नहीं कह रहा। बुझे सिंह ने आलू का पराठा गोल करके मुँह में ठूसते हुए कहा। दोपहर का एक बजने वाला था। बुझे सिंह अमृतलाल के पास पहुँचा, जो कि भरे पूरे बाज़ार में एक दुकान पर बैठा चाय पी रहा था। डेढ़ घंटे से वो डेढ़ घंटे से वो यहीं बैठा था। उस्ताद जी, बुझे सिंह बोला, माल टेंपो में लाद दिया, तिरपाल डाल के रस्सा बाँध दिया अच्छी तरह, सब कुछ फिट कर दिया, बस आपकी कमी है। बुझे सिंह मुस्कुराया। अमृतलाल चाय समाप्त करके उठा और बुझे सिंह के साथ बाहर आ गया। उस्ताद जी, लाले से बाड़े वगैरह ले लेना, नहीं तो दोबारा जब रामपुर आएँगे तब मिलेगा, बुझे सिंह ने कहा। बात हो गई है, मुंबई में माल जिस लाले के हवाले करना है वह बाड़ा देगा। चलते चलते अमृतलाल ने कहा, ये भी ठीक है। पंद्रह मिनट में ही वे दोनों टेंपो के साथ रामपुर से बाहर हाईवे पर आ पहुँचे। दोपहर का खाने का समय हो रहा था। बुझे सिंह कह उठा, कुछ भूख भी लग रही है। वो बात ये है उस्ताद जी कि सफ़र में जब गाड़ी चलती है तो पेट हिलता है, इसलिए भूख कुछ ज़्यादा ही लगती वे। सुबह तूने आलू के पराठे ठूस ठूस के खाए थे, वो तो सुबह की बात है, नाश्ता था। दोपहर को तो लंच होता है ना? बुझे सिंह ने उसे देखा। अपन पेट का हिलना बंद कर ले, कोई लंच नहीं होगा। चार घंटे का रास्ता है, मुंबई पहुंचकर माल को टेंपो से उतरवा कर ही खाना खाएँगे। अमृतलाल ने रफ्तार बढ़ाते हुए कहा, तब तक तो मैं भूखा मर जाऊँगा। बुझे सिंह मुँह लटका कर कह उठा, नहीं मरता, वो तो ठीक है, चलो रास्ते में कहीं चाय ही पिला देना, आप तो अपनी बुआ के यहाँ से भी खा आए होंगे। अमृतलाल मुस्कुरा उठा। कुड़ी देखी जो बुआ ने दिखाने को लिखा था पत्र में? एकाएक बुझे सिंह ने पूछा। हाँ, मामला फिट बैठा? बुझे सिंह ने जल्दी से पूछा। नहीं। नहीं? बुझे सिंह का चेहरा खिल उठा।
ओ मुबारका, सुन के मुंह मीठा हो गया। वैसे हुआ क्या था? कुड़ी ने आपको पसंद नहीं किया या आपने कुड़ी को? बात कहाँ अटकी? वो लड़की छह महीने की शादी के बाद विधवा हो गई थी। बुआ ने सोचा उससे शादी करने को मैं मान जाऊंगा, लेकिन मैं नहीं माना। लड़कियों की कोई कमी पड़ी है? कोई कमी नहीं उस्ताद जी, मेरी बहन है न जो। चुप। ठीक है, चुप कर जाता हूँ। जब मैं टेम्पो का मालिक बनूंगा तब तो मेरी बहन से ब्याह कर लोगे? तब हम दोनों की हैसियत बराबर की होगी। ठीक कहा मैंने उस्ताद जी? हाँ, पहले टेम्पो खरीद के दिखा। यही ते मुसीबत है, पैसे कहाँ हैं टेम्पो खरीदने के? बुझे सिंह का चेहरा बुझ गया। तभी अमृतलाल के होठ सुकड़े। टेम्पो कुछ डोलता सा लगा। टेम्पो में कोई गड़बड़ लग रही है, अमृतलाल के होठों से निकला। कैसी गड़बड़? पता नहीं, शायद पंचर। अमृतलाल ने टेम्पो की स्पीड कम करते हुए संभलकर उसे सड़क के किनारे ले जाकर रोका। मैं देखता हूँ, कहने के साथ ही बुझे सिंह दरवाज़ा खोलकर टेम्पो से नीचे उतर गया। फिर तुरंत बाद ही बुझे सिंह की आवाज़ कानों में पड़ी, उस्ताद जी, टेर दा कान हो गया। क्या हुआ? पंचर। अमृतलाल ने मुंह बनाया और इंजन बंद करके नीचे उतारता हुआ बोला, स्टेपनी तैयार है ना? बिल्कुल तैयार है, लेकिन टेम्पो विच ते माल लदा हुआ है। जेक चढ़ाते वक्त पूरा दम लगाना पड़ेगा उस्ताद जी। ये मेरे अकेले दा बसता नहीं। जेक निकाल, मैं भी तेरे साथ लग जाऊंगा। स्टेपनी भी निकाल। पैंतालीस मिनट बाद उनका सफ़र पुनः शुरू हो गया। उस्ताद जी, बुझे सिंह बीड़ी सुलगाते हुए बोला, अब टायर दोबारा ठुक गया तो गड़बड़ हो जाएगी। स्टेपनी तो अब पंचर है, बहुत मुसीबत खड़ी हो जाएगी। सड़ी बात मत किया कर, अमृतलाल ने तीखे स्वर में कहा। उल्लू दे पट्ठे, अब पहिया पंचर हुआ तो तेरे हाथ में स्टेपनी देकर दौड़ाऊंगा कि कहीं से भी पंचर लगवा के आ। मैंने तो बात की है, ये तो नहीं बोला कि टायर पंचर फिर हो जाएगा, बुझे सिंह कह उठा। शाम को छह बजे टेम्पो ने मुंबई में प्रवेश किया और पौने सात बजे उस दुकान पर पहुंचे जहां माल देना था। माल उतारने में एक घंटा लग गया।
दुकान वाले से माल का भाड़ा लेकर वे वहाँ से चले। सुबह के उठे अब वे दोनों थकान महसूस कर रहे थे। उस्ताद जी, भूख बहुत ज़ोर की लगी है, बुझे सिंह कह उठा। अब तो पक्की जान निकली जा रही है। चल अपने उसी ढाबे में चलकर खाना खाते हैं, पेट भरकर खाना। अमृतलाल मुस्कुराकर बोला, वाह, अपने उस्ताद जी तो बहुत बड़े दिल वाले ने। दोपहर का खाना नहीं खाया था, वो भी खा लूँ डिनर के साथ। खा ले खा ले, एते मजा ही आ गया। वाह भाई वाह, सुबह तू फिर नाश्ते के लिए कहेगा, वो भी अभी कर लेना। अमृतलाल मुस्कुराया। इतना सारा माल इकट्ठा नहीं खांदा जाएगा उस्ताद जी, नाश्ता कल सवेरे ही करेंगे। खाने के बाद मालूम है क्या करना है? आराम करना है, जी भर कर सोना है। स्टेपनी पंचर है, पंचर लगाना। उस्ताद जी, पंचर कल सुबह दे नाश्ते दे बाद, आज नहीं, बुझे सिंह ने थके स्वर में कहा। याद से भूल मत जाना, भूल गया तो क्लीनर होने का क्या फ़ायदा, अपने काम मुझे याद रहते हैं। कुछ ही देर बाद दोनों अपने पसंदीदा ढाबे पर पहुँचे। टेंपो सड़क पर खाली जगह पर खड़ा किया और सड़क पार करके ढाबे में आ पहुँचे। बस उस्ताद जी, बुझे सिंह सब्जी दाल की खाली प्लेटों को उंगली से साफ करके उंगली चाटता हुआ बोला, और नहीं, अब तो पेट फटने वाली हालत हो गई है। दोपहर का लंच भी खा लिया ना? अमृतलाल मुस्कुराया। मेरे ख्याल में तो खा ही लिया होएगा, वैसे मैंने कितनी रोटी खांदी है? बुझे सिंह ने उसे देखा। पुत्रा, अमृतलाल व्यंग से कह उठा, जब बिल आएगा तब पता चलेगा। उस्ताद जी, बिल तो तुसी देखो, बिल दा नाम सुनकर तो मेरा दिल धड़कता है, कहते हुए बुझे सिंह खड़ा हो गया। मैं जरा बाहर जाकर खाना हजम कर लूं, टेंपो पर कपड़ा मार दे। ठीक है, आप बिल को निपटा आना। वो लाले के पास जाना है जिसका कल माल लेकर रामपुर गए थे, उससे पैसे लेकर बीच में और डालकर मेरी तनख्वाह बनाकर मुझे दे देना। कल जाएंगे, नींद आ रही है, कमरे पर जाकर सोएंगे, अमृतलाल ने कहा। ठीक वे, सवेरे पंचर लगाने के बाद लाले के पास चलेंगे, कहने के साथ ही बुझे सिंह बाहर निकल गया।
अमृतलाल का खाना भी खत्म होने को था। तीन मिनट ही नहीं बीते होंगे कि बुझे सिंह ने भीतर प्रवेश किया। उसके चेहरे पर खुशी नजर आ रही थी। पास पहुंचकर बैठता हुआ जल्दी से कह उठा, उस्ताद जी, खुशखबरी लाया हूँ। क्या? सारी अड़चन दूर हो गई। कैसी अड़चन? अमृतलाल ने बुझे सिंह के चेहरे पर नजर मारी। मेरी बहन के ब्याह की। क्यों, रिश्ता तय हो गया क्या? तय तो नहीं हुआ, लेकिन अब तो पक्का ही हो जाएगा। बुझे सिंह ने दांत दिखाए। क्या मतलब? अमृतलाल ने कहा और पानी पीने लगा। आप मेरी बहन से इसलिए शादी नहीं कर रहे थे कि आपके पास टेम्पू है, टेम्पो के मालिक हैं और मेरे पास टेम्पो नहीं है और मुझे आपके नीचे रहकर अपना और अपनी बहन का पेट भरना पड़ता है। मज़ा ही आ गया उस्ताद जी, अब हम दोनों बराबर हो गए। बुझे सिंह ने हंसकर कहा। क्यों? अमृतलाल व्यंग भरे शब्दों में कह उठा, तूने भी टेम्पो खरीद लिया है? नहीं उस्ताद जी, मेरी इतनी औकात कहाँ। तो फिर हम दोनों बराबर कैसे हो गए? आपका टेम्पो गायब हो गया। क्या? अमृतलाल के माथे पर बल पड़े। हाँ उस्ताद जी, जहाँ उसे खड़ा किया था वहाँ तो क्या आपका टेम्पो दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है। कोई ले उड़ा उसे, उसके नट बोल्ट खोलकर इंजन वगैरह अलग करके बेच देगा और बाकी का हिस्सा किसी कबाड़ी के हवाले कर देगा। आजकल ऐसा ही होता है। आपका तो काम हो गया, दिल छोटा मत कीजिए, मैं हूँ आपके साथ। तो ब्याह का कौन सा दिन पक्का करूँ उस्ताद जी? वो शुभ दिन उल्लू का पट्ठा। अमृतलाल दांत भींच कर उठ खड़ा हुआ और बिल देने के बाद जल्दी से बाहर गया। बुझे सिंह उसके साथ था। बाहर अंधेरा फैला था। अमृतलाल ने सड़क पार नजर मारी, टेम्पो नहीं था वहाँ। उस्ताद जी, मान लो मेरी बात, मैं झूठ क्यों बोलूँगा? अब हम दोनों की औकात बराबर। जुबान बंद रख बुझाया, वरना। अमृतलाल गुस्से से मुट्ठियां भींच कर रह गया। ठीक है उस्ताद जी, कौन ले जा सकता है टेम्पो? चोर ही ऐसा काम करते हैं। ये तो बहुत बुरा हुआ, अमृतलाल परेशान सा कह उठा। मेरी रोजी रोटी का वही तो सहारा था, टेम्पो हाथ से निकल गया तो मैं क्या करूँगा? अजी करना क्या है, मेरी बहन से ब्याह करो। रही बात रोजी रोटी की तो मिलजुल कर कड़ी मेहनत करके दो वक्त की रोटी का जुगाड़ कर ही लेंगे। बुझे सिंह ने खुशी से कहा। मेरी बहन को कितनी खुशी होगी कि बिना पैसे के बंदोबस्त हुए मैंने उसके ब्याह का इंतजाम कर दिया। गुस्से में अमृतलाल का हाथ उठा और बुझे सिंह के गाल से जा टकराया। बुझे सिंह लड़खड़ाया।
तेरे को जरा भी शर्म नहीं है कि मेरा टेंपो चोरी हो गया है और तू खुशियाँ मना रहा है, अपनी बहन की शादी की बातें किए जा रहा है। मेरा टेंपो ढूँढने की जरूरत नहीं समझी तूने? बुझे सी अपना गाल मसलते हुए बोला, उस्ताद जी, आपका टेंपो चोरी हो जाने का मुझे बहुत दुख है। सच मानो, सीना चीर कर दिखा सकता होता तो अब तक दिखा चुका होता, लेकिन मजबूर हूँ। बुझे सिंह ने मुँह लटका कर कहा, रही बात टेंपो ढूँढने की तो तुसी ही बताओ कौन सी गली या कौन से चौराहे पर तलाश करूँ? टेंपो ले जाने वाला तो अब तक उसे खोल खाल के बेचने के लिए उसका इंजन भी निकाल चुका होगा। अपनी गंदी जुबान बंद रख, अमृतलाल ने दांत बीच कर कहा। जो हुक्म, चल, कहाँ? Police station. Police station क्यों? मैंने थोड़े ना टेंपो चोरी किया है जो उल्लू के पट्ठे टेंपो चोरी हो जाने की रिपोर्ट लिखाने जाना है पुलिस स्टेशन। अमृतलाल ने दांत बीचे। ओ, फिर ठीक है, बुझे सिंह कह उठा। उस्ताद जी, पुलिस वाले भी बहुत चालू होते हैं। चार महीनों के बाद उन्होंने टेंपो की हेडलाइट और खाली टूल बॉक्स अपने सामने रख देना है और लिखवा देंगे कि उन्होंने टेंपो ढूंढ निकाला और हमारे हवाले कर दिया। अब सोचने की बात तो ये है कि उन दोनों हेडलाइटों को हाथ में पकड़कर चार महीने बाद हम क्या करेंगे, ये पहले सोच लें तो ठीक रहेगा। अमृतलाल का हाथ फिर उठने लगा कि बुझे सिंह जल्दी से कह उठा, चलिए उस्ताद जी, पुलिस स्टेशन चलते हैं। टेंपो की हेडलाइट ही मिल जाए, क्या बुरा है, भागते चोर की लंगोटी ही सही। रिपोर्ट लिखाने में क्या हर्ज है। Devraj Chauhan जब भटनागर के फ्लैट पर पहुँचा तो शाम के आठ बज रहे थे। जगमोहन कुछ देर पहले ही वहाँ पहुँचा था। उसे अकेला देखकर जगमोहन ने पूछा, सोहनलाल कहाँ है? वो कहीं से टेंपो का इंतजाम करके रात को दस बजे हमें तयशुदा जगह पर मिलेगा, Devraj Chauhan ने कहा। टेंपो वो किस वास्ते? जगमोहन के माथे पर बल पड़े। अब जो बताऊंगा उससे तुम्हें हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। इसका मतलब? भटनागर के होंठ सिकुड़े। हम आज रात वास्तव में अपना काम करने जा रहे हैं? हाँ, तुम्हें जिस सामान का इंतजाम करने को कहा था वो कर लिया? Devraj Chauhan ने पूछा। हाँ, नाले के भीतर जिस चीज की जरूरत पड़ती है जो तुमने नहीं कही, उसका भी इंतजाम कर लिया है। Devraj Chauhan ने चेहरे पर सोचे समेटे लिए सिर हिलाया। पाँच फीट व्यास के नाले के भीतर जहाँ से हमें रास्ता बनाना है, यानी कि जहाँ पर केटली एंड केटली के शोरूम का बेसमेंट है, उस जगह पर रात को ही निशान लगा दिया है ताकि आज रात हमें वो जगह तलाश करने में परेशानी न हो, वक्त खराब न हो। जहाँ निशान लगाया है, भटनागर बोला, पक्का उसके पार ही शोरूम का बेसमेंट है। पक्का क्या, कच्चा क्या, सोच समझकर ही वहाँ निशान लगाया है। Devraj Chauhan ने भटनागर को देखा। जिस मैनहोल से हमें भीतर प्रवेश करके यहाँ तक पहुँचना है, उसके ऊपर ज़मीन पर कई मकान बने हुए हैं, इसलिए नपाई में कुछ अंदाज़ा भी इस्तेमाल करना पड़ा। मेरे ख्याल से शायद ठीक जगह निशान लगाया है, लेकिन ये सब करना कैसे है? जगमोहन ने कहा। Devraj Chauhan ने जगमोहन को देखा। तुम बाहर ही रहोगे। क्या मतलब? जगमोहन के चेहरे पर अजीब से भाव उभरे। योजना के मुताबिक तुम्हें बाहर ही रहना है, हमारे साथ भीतर नहीं जाना है, Devraj Chauhan ने कहा। लेकिन लेकिन मैं बाहर रहकर क्या करूँगा? जगमोहन के चेहरे पर उलझन नजर आने लगी। बाहर भी काम है, अभी मालूम हो जाएगा, तुम्हें वो सब संभालना है। तभी भटनागर बोला, वो हीरे किस चीज़ में पैक हैं? या पैक हैं लेदर की थैलियों में। पांच थैलियां जो कि आम लिफाफों की साइज की है, उन पर नंबरों वाले लॉक लगे हैं। ब्राउन कलर का लेदर है थैलियों का। साढ़े चार अरब के हीरे उन लेदर की पांच थैलियों में आ गए। जगमोहन कह उठा, वो हीरे हैं, सोना नहीं। दस अरब के हीरे एक थैली में आ सकते हैं। हीरे से ज़्यादा कीमती पत्थर इस दुनिया में नहीं। मुट्ठी में आ जाने वाले हीरे की कीमत भी दो अरब या उससे ज़्यादा हो सकती है। किसी हीरे को अपनी कीमत का एहसास कराने के लिए बड़ी जगह की ज़रूरत नहीं, वो जेब में भी आ सकता है। कहने के पश्चात Devraj Chauhan ने सिगरेट सुलगाई। हमें काम कैसे करना है इस बारे में बताओगे? भटनागर कह उठा। वही बताने जा रहा हूँ, सुन लो तुम दोनों, कोई बात ठीक न लगे तो कह सकते हो। जगमोहन और भटनागर की निगाहें Devraj Chauhan पर जा टिकी। पुलिस स्टेशन में मौजूद कांस्टेबल ओमवीर ने अमृतलाल और बुझे सिंह को घूरा। क्या बात है साहब जी? अमृतलाल ने हाथ जोड़कर कहा, टेम्पो सड़क के किनारे खड़ा करके ढाबे पर खाना खाने गए थे कि बाहर आने पर टेम्पो को गायब पाया। कोई चोरी करके ले गया है। टेम्पो ही मेरी रोजी रोटी का जरिया था, उसे ढूंढ निकालिए। इंस्पेक्टर साहब से कहा तो उन्होंने बोला, आपके पास रिपोर्ट लिखा दूं। हम्म। ओमवीर ने अकड़ू ढंग से सिर हिलाया। नंबर क्या था टेम्पो का?
दो हज़ार। मैं सन नहीं पूछ रहा, टेंपो का नंबर पूछ रहा हूँ जो चोरी हो गया है। जी, दो हज़ार। बहरा है क्या? सुना नहीं मैंने क्या पूछा है? जनाब, वही तो बता रहा हूँ, टेंपो का नंबर। जी हाँ, दो हज़ार। M R P M R P दो हज़ार। हूँ, ठीक है, बताते जाओ। कौन से ढाबे के बाहर खड़ा था, कितने बजे खड़ा था, कितनी देर खड़ा रहा और कौन चोरी करके ले गया? कांस्टेबल ओमवीर कागज़ और पेन संभालता हुआ बोला, साहब जी मुझे तो पता नहीं कौन चोरी करके ले गया, हम तो खाना। ठीक है ठीक है, तुम बताते जाओ, मैं लिख रहा हूँ रिपोर्ट। बीस मिनट लगे रिपोर्ट लिखने में। ओमवीर ने ऐसे सांस ली जैसे छुटकारा मिला हो। इंस्पेक्टर जी, बुझे सिंह कह उठा, तो हम अब कब आए वो हेडलाइट और खाली टूल बॉक्स लेने? क्या साहब जी? अमृतलाल जल्दी से कह उठा, इसका मतलब है कि टेंपो के बारे में मालूम करने कब आए, कब तक मिल जाएगा वो? तुम्हारा पता लिख लिया है, जब मिलेगा खबर कर देंगे। बीच में फेरा भी लगाते रहना। रही बात कि कब तक मिल जाएगा, तो इस सवाल के जवाब में इंतज़ार करो। कांस्टेबल ओमवीर ने मुंह बनाकर कहा, कम से कम टेंपो तो चोरी होने के बाद किस्मत वाले को ही वापस मिलता है। कार वगैरह होती तो शायद दो चार महीनों में मिल जाती। जाओ, अब मुझे भी खाना खाना है। अमृतलाल और बुझे सिंह पुलिस स्टेशन से बाहर आ गए। उस्ताद जी, एक काम तो बढ़िया हो गया, बुझे सिंह कह उठा। क्या? अमृतलाल का मन रोने को बन रहा था। खाना खा लिया, वरना अब खाने का मज़ा नहीं आता। टेंपो चोरी होने के बाद तू अपनी जुबान बंद रखा कर, अमृतलाल गुस्से से बोला। ठीक है, टेंपो की बात नहीं करता, मैं जानता हूँ टेंपो की याद आते ही आपका मन दुखता है उस्ताद जी। वो पुलिस वाला भी कह रहा था कि टेंपो चोरी होने के बाद किस्मत वालों को ही मिलता है और आपकी किस्मत इतनी तेज़ तो है नहीं। आज्ञा हो तो दूसरी तरफ सोचे। दूसरी तरफ? हाँ, टेंपो तो मिलने वाला नहीं। हम दोनों की औकात अब एक दूसरे से छिपी नहीं है। अब तो आप मेरी बहन से शादी कर सकते हो। उसके बाद रोटी पानी के इंतज़ाम के लिए कोई ठैया वगैरह देख लेते हैं। सुना है चाय का धंधा भी बुरा नहीं है, तो हो जाए उस्ताद जी। अमृतलाल का हाथ उठा और बुझे सिंह के गाल से जा टकराया। अमृतलाल के चेहरे पर गुस्सा ही गुस्सा नजर आ रहा था।
वो खा जाने वाली नज़रों से बुझे सिंह को देखने लगा। बुझे सिंह अपना गाल मसलता कह उठा, उस्ताद जी, बुरे वक्त में रास्ता बताना तो मेरा फ़र्ज़ है। अब आप मानो या ना मानो, ये तो आपकी मर्ज़ी ही है। ज़रूरी तो नहीं है कि मेरी बात आपको पसंद आए। रात के ग्यारह बज रहे थे। पुलिस स्टेशन की बागादौड़ी अब कुछ थम सी गई थी, जबकि शाम को पुलिस स्टेशन में काफ़ी आवाजाही थी। सड़क पर से गाड़ियाँ निकल रही थी। उनकी हेडलाइट कभी कभार थोड़ी बहुत उधर पड़ जाती थी, वरना स्ट्रीट लाइट की मध्यम रोशनी ही वहाँ पहुँच रही थी। देवराज चौहान की कार काफ़ी दूर खड़ी थी, जिसमें रात को काम आने वाला सामान लाया गया था। जगमोहन मैली सी पैंट और वैसी ही कमीज में टेंपो के पास खड़ा था। कार में से सामान निकलवाकर टेंपो में रखा गया और सोहनलाल उसके साथ बैठ गया। चल, सोहनलाल ने गोली वाली सिगरेट सुलगा ली। पुलिस स्टेशन की तरफ़ जगमोहन ने टेंपो आगे बढ़ाते हुए कहा, हाँ। तीस मिनट के भीतर ही टेंपो पुलिस स्टेशन के पास पहुँच गया। इधर, सोहनलाल बोला, मैन हॉल इधर है। मैन हॉल के पास ही पुलिस स्टेशन के गेट की तरफ़ टेंपो खड़ा करना ताकि मैन हॉल को आड़ मिल जाए। जगमोहन ने वैसे ही टेंपो को खड़ा किया। मैन हॉल के पास टेंपो को दूसरी तरफ़ सौ गज आगे पुलिस स्टेशन का गेट नज़र आ रहा था और अभी अभी पुलिस जीप निकल कर गई थी। जगमोहन ने इंजन बंद किया, हेडलाइट ऑफ़ की और नीचे उतरकर बोनट खोला और इंजन से छेड़छाड़ करने लगा। सोहनलाल उतरकर जब पास पहुँचा तो जगमोहन बोला, अब टेंपो स्टार्ट नहीं होगा। सोहनलाल ने गोली वाली सिगरेट का कश लिया, मुझसे ज़्यादा तुम लोग सुरक्षित रहोगे। रात भर टेंपो के पास पुलिस स्टेशन के बाहर जगमोहन ने गहरी सांस ली। कोई भी पुलिस वाला आकर टोक सकता है, शक भी कर सकता है कि कुछ घंटों की बात है। सोहनलाल लापरवाही के साथ बोला, कुछ नहीं होगा। जगमोहन कुछ नहीं बोला। पंद्रह मिनट बाद Devraj Chauhan और भटनागर पैदल ही वहाँ आ पहुँचे। सब ठीक है? Devraj Chauhan ने दबे स्वर में पूछा। हाँ।